नमस्कार दोस्तों एक वर फिरिस्टस वागत था आपका टेक्ट्यूब हिंदी यूटूब चैनल पर पिछले वीडियो में आपको बताया था कि कैसे आप अपने एंड्रोड मोबैल में iOS 14 लॉंचर अपलाई कर सकते हैं तो अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप देख सकते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आज की इस वीडियो में आपको बताने वालाओं कि कैसे आप iOS 14 विजिट्स अपलाई कर सकते हैं अपने किसी भी Android मोबैल में तो यदि आप भी अपने Android मोबैल में iOS 14 विजिट्स अपलाई करना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं तो इसके लिए आपको दो अप्लिकेशन डाउनलोड करने होंगे पहला iOS 14 विजिट्स और दूसरा KWGT एप दोनों के लिंक आपको डिस्क्रीप्शन में मिल जाएंगे तो आप इन्हें डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिए इसके बाद आपको अपने फोन की होम स्क्रीन पर आजाना है और होम स्क्रीन पर लोंग प्रेस करना है अब आपको नीचे विजिट्स का उप्सन देखने को मिल जाएगा तो आपको इस पर कलिक कर देना है अब आपको लास्ट में KWGT विजिट्स देखने को मिल जाएंगे तो सबसे पहले आपको 2x2 सौइज वाले विजिट्स को होम स्क्रीन पर एड़ कर देना है इसके बाद आप कोई भी विजिट्स ले सकते हैं लेकिन आपको इस विजिट्स पर लोंग प्रेस करके इसकी साइज भी 2x2 कर लेनी है इसके लावा आप 4x2 साइज वाले वेजट भी अपलाई कर सकते हैं Home Screen पर वेजट से एड़ करने के बाद आपको सबसे पहले इस 2x2 वाले वेजट पर कलिक करना है अभी आपके सामने KWGT Aip ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको 2x2 और 4x2 साइज के iOS 14 वेजट देखने को मिल जाएंगी तो आपको यहाँ से 2x2 साइज वाले किसी भी वेजट पर कलिक कर देना है अब आप चाहें तो इस सेफ वाले उप्शन पर कलिक करके इस वेजट का साइज भी थोड़ा बड़ा कर सकते हैं इसके बाद आपको इसे सेव कर देना है तो अभी हमारी फोन की होम स्क्रीन पर एक वेजट एड हो चुका है अब इसी तरह से आपको 4x2 वाले वेजट पर कलिक कर देना है इसके बाद आपको कोई भी 4x2 वाला वेजट सेलेक्ट कर देना है साइज चेंज कर देनी है और सेव कर देना है इस तरह से आप अपने होम स्क्रीन पर iOS 14 के वेजट सपलाई कर सकते हैं उमेदा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा आगे भी ऐसे वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सस्क्राइब जरूर करें धन्यवाद